नमस्कार, भारतवर्ष यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम मार्तंड सूर्य मंदिर के बारे में जानेंगे। मार्तंड सूर्य मंदिर भारत के जम्मू और कश्मीर प्रदेश के अनंतनाग जिले के मट्टन नगर के समीप स्थित आठवीं शताब्दी में ललितादित्य मुक्तपीत के राजकाल में बना था। यह एक हिंदू मंदिर है। यह सूर्य देवता के मार्तंड रूप को समर्पित है। इसे पंद्रहवीं शताब्दी में उस समय कश्मीर की घाटी पर सत्ता करते हुए सिकंदर शाह मीरी द्वारा भारी क्षति पहुंचाई गई और इस समय से अब तक यह खंडरावस्था में मौजूद है। मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण आठवीं शताब्दी में कारकोटा राजवंश के तहत कश्मीर के तीसरे महाराज ललितादित्य मुक्ता पिता द्वारा किया गया था। हालांकि यह माना जाता है कि इसे 725 से 756 ईस्वी के बीच बनाया गया था। मंदिर की नींव लगभग 370 से 500 ईस्वी की पूर्व की है। कुछ लोगों ने मंदिर के निर्माण को रणदित्य के साथ शुरू करने का श्रेय दिया था। पंद्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में सिकंदर बुशिकान के शासन के दौरान मार्तंड सूर्य मंदिर को नष्ट कर दिया गया था, जो हिंदुओं के इस्लाम में जबरन धर्मांतरण के लिए जिम्मेदार था। उसे सिकंदर द इकोनोक्लास्ट या सिकंदर बुशिकन भी कहा जाता था। वह कश्मीरी के शाह मीरी राजवंश का छठा सुल्तान था, जिन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार किया था, या तो कश्मीर से भाग गए या मारे गए, या नब्बे के दशक में कश्मीरी पंडितों के सामूहिक वध से बहुत अलग नहीं था। यह एक भव्य मंदिर था और ऐसा कहा जाता था कि मार्तंड सूर्य मंदिर को नुकसान पहुंचाने के लिए उन्हें एक समर्पित टीम और एक वर्ष का समय लगा था। कई इतिहासकार इस सिद्धांत को मानते हैं। मार्तंड सूर्य मंदिर एक पठार के ऊपर बनाया गया था, जहां से पूरी कश्मीर घाटी को देखा जा सकता है। खंडहरों और संबंधित पुरातात्विक निष्कर्षों से यह कहा जा सकता है कि यह कश्मीरी वास्तुकला का एक उत्कृष्ट नमूना था, जिसे गंधारन, गुप्त और चीनी वास्तुकला के रूपों में मिश्रित किया गया था। मंदिर में एक उपनिवेशित प्रांगण है, जिसका प्राथमिक मंदिर इसके केंद्र में है और यह चौरासी छोटे मंदिरों से घिरा हुआ है, जो लगभग 220 फीट लंबा और कुल 142 फीट चौड़ा है और इसमें एक छोटा मंदिर शामिल है जो पहले बनाया गया था। मंदिर कश्मीर में एक पेरिस्टाइल का सबसे बड़ा उदाहरण है और इसके विभिन्न कक्षों के कारण जटिल है, जो आकार में अनुपातित है और मंदिर की समग्र परिधि के साथ संरेखित है। हिंदू मंदिर वास्तुकला के अनुसार मंदिर का प्राथमिक प्रवेश द्वार चतुर्भुज के पश्चिमी भाग में स्थित है और मंदिर के समान ही चौड़ाई है, जो भव्यता पैदा करता है। प्रवेश द्वार पूरी तरह से मंदिर का अत्यधिक प्रतिबिंबित है।
भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने Martand सूर्य मंदिर को जम्मू और कश्मीर में राष्ट्रीय महत्व स्थल घोषित किया है। तो दोस्तों, ये हमारे भारतीय इतिहास के अनमोल धरोहर हैं जो कहीं खो से गए हैं। न ही इन्हें दिखाया जाता है और न ही इसके बारे में कुछ भी बताया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।